प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है बैतूल जिले की चिट्ठी। आलेख मयंक भार्गव, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। पंचायत निर्वाचन और नगरीय निकाय निर्वाचन को लेकर बैतूल जिले में सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं। जिले में पंच, सरपंच, जनपद सदस्य और जिला पंचायत सदस्यों के लिए दस हजार तीन सौ पिचहत्तर पदों के लिए चुनाव होना था। लेकिन बैतूल जिले में छह हजार दो सौ साठ पंच, सोलह सरपंच और सात जनपद सदस्य निर्विरोध निर्वाचित हो गए हैं। इधर पंच के छह सौ इक्यासी और सरपंच के चार पदों के लिए एक भी नामांकन जमा नहीं होने से पंच और सरपंच के छह सौ पिचासी पद रिक्त रह गए हैं। पंचायत चुनाव में नौ लाख अट्ठावन हजार एक सौ तेईस मतदाता मताधिकार का प्रयोग करेंगे। यहां तीन चरणों में पच्चीस जून, एक जुलाई और आठ जुलाई को मतदान होगा। बैतूल जिले में नगरीय निकाय निर्वाचन के लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। जिले में सात नगरीय निकायों बैतूल, आमला, शाहपुर, मुलताई, भैंसदेही, घोड़ाडोंगरी और बैतूल बाजार में एक सौ छब्बीस वार्ड पार्षद पदों के लिए दो चरणों छह जुलाई और तेरह जुलाई को मतदान होगा। नगरीय निकाय चुनाव में एक लाख पैंसठ हजार नौ सौ बाईस मतदाता वोट डालेंगे। जिला प्रशासन ने पंचायत और नगरीय निकाय चुनावों को लेकर व्यापक पैमाने पर तैयारियाँ की हैं। पंचायत चुनाव के लिए एक हजार सात सौ इक्यासी और नगरीय निकाय चुनाव के लिए दो सौ तैंतीस मतदान केन्द्र बनाए गए हैं। बैतूल जिले में कृषि महकमे ने आगामी खरीफ सीजन को लेकर तैयारियाँ शुरू कर दी है। खरीफ सीजन में किसानों को खाद, बिजली, कीटनाशकों और अन्य सामग्री की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए कृषि विभाग द्वारा पुख्ता तैयारियाँ शुरू कर दी गई हैं। कृषि विभाग ने खरीफ सीजन दो हजार बाईस में बैतूल जिले में चार लाख पच्चीस हजार पांच सौ हेक्टेयर में बोनी का लक्ष्य निर्धारित किया है। पिछले वर्ष की तुलना में आगामी खरीफ सीजन में बोनी के रकबे में छह हजार नौ सौ हेक्टेयर की बढ़ोतरी होगी। खरीफ सीजन में बैतूल जिले में अड़तीस हजार एक सौ चालीस क्विंटल बीज की डिमांड के विरूद्ध सहकारिता क्षेत्र में चार हजार पांच सौ चौसठ क्विंटल बीज उपलब्ध है, जिसमें बीज निगम के पास एक सौ सैंतालीस क्विंटल, प्रक्षेत्र में सत्तावन, कृषि विज्ञान केन्द्र में इक्यासी और बीज संघ के पास चार हजार दो सौ उनासी क्विंटल बीज की उपलब्धता शामिल है। जबकि जिले के निजी क्षेत्र में चौहत्तर हजार सात सौ अट्ठानवे क्विंटल बीज उपलब्ध होने का दावा कृषि विभाग के अधिकारियों द्वारा किया जा रहा है। इसी तरह खरीफ सीजन दो हजार बाईस में विभिन्न खादों के तिरासी हजार नौ सौ टन वितरण के लक्ष्य के विरूद्ध वर्तमान में जिले में पचास हजार सात सौ एक मीट्रिक टन खाद उपलब्ध है। सहकारी समितियों के माध्यम से किसानों को यूरिया, डीएपी, एनपीके, एसएसपी, एमओपी सहित अन्य रासायनिक खादों का वितरण जारी है।
बैतूल जिले में ग्रामों को प्लास्टिक मुक्त कर आमजन को प्लास्टिक से होने वाले नुकसान के प्रति जागरूक करने के लिए स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत बैतूल जिला पंचायत सीईओ अभिलाष मिश्रा की विशेष पहल पर 27 मई को जन आंदोलन चलाकर महज 11 घंटे में लगभग 10 टन प्लास्टिक एकत्रित किया गया। जीरो बजट में व्यापक पैमाने पर प्लास्टिक एकत्रित करने का प्रदेश में यह संभवतः पहला अभियान है। इस दौरान जिले के सभी पांच सौ छप्पन ग्राम पंचायतों के एक हजार तीन सौ उन्नीस ग्रामों में उनतालीस हजार तीन सौ अड़तीस लोगों ने नौ हजार तीन सौ अड़तीस किलोग्राम से अधिक प्लास्टिक एकत्रित कर ग्राम पंचायतों के सेग्रीगेशन सेंटरों में संग्रहित किया। श्री मिश्रा ने बताया कि प्लास्टिक मुक्त अभियान का मुख्य उद्देश्य गांव को प्लास्टिक मुक्त करने के साथ ही आमजन को प्लास्टिक से पर्यावरण को होने वाले नुकसान के प्रति जागरूक करना था। उन्होंने बताया कि जिले के ग्रामीण अंचलों को प्लास्टिक मुक्त करने और आमजन को जागरूक करने का अभियान जारी रहेगा। पंचायत और नगरीय निकाय आम निर्वाचन में अधिक से अधिक मतदान सुनिश्चित करवाने के लिए जिला प्रशासन द्वारा मतदाता जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत और जिला स्तर पर 16 जून को मैराथन दौड़ हुई, वहीं कल साइकिल रैली आयोजित की जाएगी। योग दिवस के मौके पर 21 जून को सुबह सात बजे जनपद स्तर और जिला स्तर पर और प्रातः ग्यारह बजे ग्राम पंचायत स्तर पर मतदाताओं को मतदाता जागरूकता की शपथ दिलवाई जाएगी और पंचायत नगरीय निकाय चुनावों में अधिक से अधिक मतदान की अपील की जाएगी। इसी दिन सुबह ग्यारह बजे बैतूल कलेक्टर अमनबीर सिंह बैंस और जिला पंचायत सीईओ अभिलाष मिश्रा द्वारा मतदाता जागरूकता की अपील और शपथ का प्रसारण आकाशवाणी से किया जाएगा। इसके अलावा मतदाता जागरूकता कार्यक्रम के तहत रंगोली, चित्रकला, स्लोगन, नारे, गायन प्रतियोगिताओं का आयोजन भी होगा। बैतूल जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।